Hi everyone, my name is shivansh bhasin. Welcome back to the channel the investrology. So guys, आज की मार्केट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। uh, हम लोगों ने जो कल ट्रेड सेटअप की बात करी थी आज के लिए, वो सिंपली ये था कि मार्केट नीचे से एक मोमेंटम ऊपर की तरफ देगी। वहाँ पे एक लेवल्स हम लोगों ने डिफाइन करे थे रेजिस्टेंस के, जहाँ पे वो रेजिस्टेंस फेस कर सकती है एंड वहाँ से हम लोग एक शॉर्ट सेलिंग अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं। That mean sell on rise की अपॉर्चुनिटी हम लोग इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। बट आज के दिन वैसा हुआ नहीं, मार्केट एग्जैक्टली वहाँ तक गई, वहाँ पे रेजिस्टेंस भी फेस करा एंड एक ड्रॉप डाउन भी दिया, बट वहाँ पे एक buying again I and market start to go up. तो वो हमारा सिनेरियो वहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज हो गया है। तो एक बार स्टडी करते हैं कि किस तरीके से हम लोगों ने क्या देखा और क्या नहीं हुआ, उसको एक बार गलती को एक्सेप्ट करते हैं और समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ एंड कौन से स्टॉक्स पे हम लोग और ट्रेड ले सकते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए। तो तीन स्टॉक्स मैं बताने वाला हूँ आज, हम उन पे कल ट्रेड ले सकते हैं और अच्छा प्रॉफिट हमें शायद मिल भी सकता है। ट्रेड सेटअप की तरफ भी चलते हैं और देखते हैं कि कौन से स्टॉक्स हम बाय कर सकते हैं। हाय एवरीवन, सो हम लोगों ने अपना ट्रेडिंग सेटअप को ओपन कर लिया है। तो सबसे पहले निफ्टी को स्टडी कर लेते हैं। तो निफ्टी में आज आप लोगों ने देखा होगा कि एक मार्केट नीचे से एक मोमेंटम अच्छी तरफ आया, इस लेवल पे इसने माइनर रिजेक्शन फेस करा, रेजिस्टेंस फेस करा and it started to go down at this particular level. अब यहाँ पर ऊपर गया and it created a symmetrical triangle pattern और इसका एक ब्रेकआउट दिया इस पर्टिकुलर इंडेक्स ने। चलिए एक मिनट के लिए ना इसको हम लोग रिमूव कर देते हैं एंड लेट्स स्टडी की जो हम लोगों ने कल डिस्कस करा था। So this is a top and this is a bottom. यहाँ पे मैंने एक trend line, sorry not trend line, एक फिबोनाची रेजिस्टेंस मैंने ड्रॉ कर दिया है। यहाँ पे हम लोगों ने कल यही बात करी थी, एग्जैक्टली ये जोन मैंने बनाया था, दिस इज द जोन, कि इस जोन के अंदर ये आ सकता है एंड इस zone plus this particular level four hundred and ten, eighteen thousand four hundred and ten rupees का लेवल। अगर ये इस लेवल पे आता है जोन से और इस जोन से रिजेक्शन लेता है या रेजिस्टेंस फेल करता है और यहाँ पर हम लोगों को कोई कैंडल स्टिक पैटर्न दिखता है, तो अगर इसके नीचे जाना स्टार्ट करेगा we can take a short entry. और एग्जैक्टली वैसा हुआ, यहाँ इसके नीचे गया, पंद्रह मिनट की क्लोजिंग भी दी, नेक्स्ट कैंडल ने भी नीचे क्लोजिंग दी, हमें एक सिग्नल मिला कि यहाँ पर एक ट्रेड बन सकता है। तो डेफिनेटली यहाँ पर हम लोगों ने आप लोगों को बताया भी था Telegram पे कि अब मार्केट मुझे लगता है कि नीचे ही जाएगी, मार्केट रिकवर ऊपर की तरफ नहीं करेगी। सो आफ्टर दैट क्या हुआ, मार्केट रेंज के अंदर आया, it created a symmetrical triangle pattern, it give a very good breakout और इस लेवल के ऊपर कभी इसने ब्रेकआउट दिया। सो लेट्स सी कि अभी होता क्या है। यहाँ पर हम चीज़ समझ चुके हैं कि after a very good false breakdown it tried to be in a range, but ये रेंज ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए नहीं बनी, नॉट दैट कि मल्टीपल रेजिस्टेंस और सपोर्ट्स फेस करे। हल्का सा एक बार नीचे इसने टेस्ट करा second time and third time पे एक ब्रेकआउट आ गया और सिस्टमैटिक वे पे एक ब्रेकआउट आ गया। So let's use a Fibonacci from this top to this bottom. So first minor resistance that we can expect is around this particular level, that is 50% retracement, which is 18,470, and our second target should be 18,520। ये दो मेजर रेजिस्टेंस हैं जहां तक हमारी मार्केट, uh, एक्सपेक्टेडली जा सकती है। बट अगेन ये लेवल मैं एक मार्क करके चल रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है, और मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ। अगर ये इसके ऊपर जाना स्टार्ट करती है, दैट इज 50% के ऊपर, आज target should be around this level. But अगर ये इसके नीचे जाना कर जाती है तो we can make a short opportunity. See market definitely इस लेवल के ऊपर क्लोज करी है, जो हमारे लिए एक बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर सकता है। बट मुझे चेक करना है कि कल आज जो लास्ट आवर के अंदर इसने ऊपर की तरफ क्लोजिंग करी है, क्या वो सब्सटैंशियल है, क्या वो सस्टेन कर सकती है, नहीं कर सकती है। सो, अगर ये कल खुलते ही नीचे जाना स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर रेजिस्टेंस ले ली, यहाँ पर गैप अप खुला, रिजेक्शन फेस करा एंड नीचे जाना स्टार्ट करते, तो वो अलग सिनेरियोज बन सकते हैं, ठीक है। सो वो मैं लाइव मार्केट के अंदर ही आपको अपडेट कर सकता हूँ। So within 15 minutes, that is 9:15 market open होगी, 9:30 के अंदर ही हमें पता चल जाएगा what should be the scenario for the rest of the day in market. So हम उसके बेसिस पे एक ट्रेड बहुत अच्छे तरीके से ले भी सकते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ भी हम लोग चेक करके चलेंगे। So for now let's take की अपॉर्चुनिटी की अगर इसके ऊपर जाता है then we'll take a buy trade, otherwise इसके नीचे मैं एक शॉर्ट ट्रेड ही एज्यूम करूंगा जो इसको लेवल को भी ब्रेक करके नीचे जा सकता है। सो, मेरा अभी भी शॉर्ट बायस है, बट ये नहीं है कि शॉर्ट को ही मैं सस्टेन करके रखूंगा, मार्केट ऊपर जा रही है। अगर मार्केट ऊपर जा रही होगी तो मैं अपने शॉर्ट्स, जो मेरी थिंकिंग है, जो मेरे पर्सपेक्टिव है, उनको मैं साइड कर दूंगा एंड मैं लॉन्ग की तरफ ही जाऊंगा। जहाँ मार्केट जा रही है हमें उस तरफ जाना चाहिए, अपने पर्सपेक्टिव हम ज़्यादा इस पर जोर नहीं डाल सकते हैं, you know that already. तो एक बार बैंक निफ्टी को स्टडी कर लेते हैं। बैंक निफ्टी में भी सेम टाइप ऑफ सिनेरियो था एग्जैक्टली, बट बैंक निफ्टी अपने रेजिस्टेंस पे थोड़े टाइम तक सस्टेन करा है। आप देख सकते हैं first, second, third, fourth and last is fifth time, और इसका भी ब्रेकआउट नहीं दिया जो अभी निफ्टी ने दे रखा है। सो मैं बैंक निफ्टी में पेशेंटली थोड़ा रुका हुआ हूँ क्योंकि इसने ब्रेकआउट नहीं दिया बट निफ्टी ने दे दिया। देख, देखिए यहाँ पर दो सिनेरियो बन सकते हैं कि कल शायद निफ्टी दोबारा नीचे जाना स्टार्ट कर दे, बैंक निफ्टी ने तो ब्रेकआउट ही नहीं दिया और बैंक निफ्टी भी यहाँ से नीचे जाना शॉर्ट चा, चालू कर दे, तो बैंक निफ्टी के अंदर शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ज़्यादा अच्छी बन सकती है because it's already trading in a resistance और इस लेवल पे। बट निफ्टी के अंदर और भी ज़्यादा अच्छी बन सकती है। वाई? इसका रीज़न ये है कि उसने अपने प्रीवियस लेवल्स को ब्रेकआउट करा है, अपने पैटर्न का ब्रेकआउट करा है। अब अगर वो फॉल्स ब्रेकआउट बन के नीचे आएगा तो वहाँ पे बायर्स ट्रैप्स होंगे और वहाँ पे एक शॉर्ट सेलिंग हम लोगों को अच्छी देखने को भी मिल सकती है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो आप लोगों को ऑलरेडी यहाँ पर मैं बता चुका हूँ, मार्क करके रखो इनको, कल जो भी तरफ डायरेक्शन जाती है वहाँ पर अपने ट्रेड अपॉर्चुनिटीज बना सकते हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले अपने फर्स्ट स्टॉक की, that is VEDL Vedanta. तो let me open a 2 hours time frame for you.
एंड स्टील सेक्टर के अंदर मुझे लगता है कि कल एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है, तो आप स्टील सेक्टर पे ज़्यादा थोड़ा फोकस करके रखना, ठीक है। तो मैं उसमें से एक स्टॉक चुन के लाया हूँ आप लोग बोले, दैट इज वेदांता। बहुत अच्छा इसने एक पेनेंट पैटर्न बनाया था, इसका बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया, अपने प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर गया। इस लेवल पे it created a double bottom and it created a bullish flag and pole pattern as well. अगर ये इस लेवल का अगर ब्रेकआउट देता है then yes we can expect a very good momentum. अभी एक higher highs and higher lows की फॉर्मेशन पे काम कर रहा है, as you can see it here, let me just show you, आप चेक कर सकते हो। सी एक बुलिश फ्लैग पैटर्न बनाया, एक बुलिश पेनेंट पैटर्न बनाया and again it's bullish flag pattern. So continuous pattern past से चले आ रहे हैं, तो आई पर्सनली थिंक इसका ब्रेकआउट आता है तो एक बड़ी मोमेंटम इस तरीके की हम लोग कैच कर सकते हैं वेदांता के अंदर। सो मेक श्योर आप इस पर ट्रेड अपॉर्चुनिटीज में ले लेना अगर यहाँ पर ब्रेकआउट आता है। बात करते हैं यार सेकंड स्टॉक की। Second stock is Hero MotoCorp and इसका मैं एक बार आप लोगों को डेली टाइम फ्रेम ओपन करके दिखाता हूँ। चलिए नॉट डेली, यही टाइम फ्रेम को ओपन रखते हैं। एंड एक बहुत अच्छे higher highs and higher lows formation के अंदर ये पर्टिकुलर स्टॉक काम कर रहा था। एग्जैक्टली अभी अपने ये लोस को टेस्ट करके आया है लास्ट डे पे, लास्ट फ्राइडे सेशन पे ये अपने लोस को कनेक्ट करके आया, टेस्ट करके आया and it created a very good bullish pennant pattern. इसने एक बहुत अच्छा बुलिश पेनेंट पैटर्न बनाया जिसका ब्रेकआउट दे चुका है। बट इस ब्रेकआउट पे we are not buying because यहाँ पर एक मल्टीपल रेजिस्टेंस है। Just let me show you, आप देख सकते हैं यहाँ पर मल्टीपल पॉज लिया, again it gave a breakdown, it takes as a resistance, इसने एक फॉल्स ब्रेकआउट दिया, अगेन नीचे आया तो वही रेजिस्टेंस एंड वही रेजिस्टेंस एंड टुडे ओनली यही रेजिस्टेंस बना है। So what I am expecting is कि जैसे ये 2780 के ऊपर जाना स्टार्ट करता है, 15 मिनट्स की कैंडल क्लोज होती है, then I can take a buy trade. But buy trade लेने के बाद भी कुछ ऊपर के लेवल्स पे ना थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस है, अगर वो लेवल निकल जाता है तो सिंपल एक बड़ी मोमेंटम ही कैप्चर कर सकता है। Let me just tell you that कि वो जोन कौन सा है, ठीक है। This this is the zone. इस जोन पे एक मल्टीपल मेजर रेजिस्टेंस से मिल सकता है और शायद वहां से नीचे आके यहाँ पर रिटेस्ट भी कर सकता है। बट अगर ये लेवल निकल जाता है तो मार्केट डेफिनेटली ये पर्टिकुलर स्टॉक 2900 तक भी जा सकता है। सो मेक श्योर आप इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करो। Telegram पे मैं ऑलरेडी ये सजेस्ट कर चुका हूँ। अब बात करते हैं अपने लास्ट स्टॉक की, that is Eicher Motors. Eicher Motors भी पर्टिकुलर स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है, इसने अपने बहुत अच्छे लेवल से पॉज लिया है, अपना यहाँ पर मोमेंटम स्ट्रॉन्ग रखा है और कंसोलिडेट करा है, एक प्योर तरीके से कंसोलिडेट करा है। It created a double bottom, अपने टारगेट को हिट करा है, इस लेवल पे पॉज कर गया। आफ्टर दैट एक फॉलिंग वेज पैटर्न था विच गेव अ, इसका ब्रेकआउट दिया। ये हम लोगों ने पिछले चार पांच वीडियो से पहले हमने बात भी करी है इस पर्टिकुलर स्टॉक पे, ये ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है। इसने ब्रेकआउट दिया, it gave a retest at this particular level and it started to go up. अब ये अगर आप वॉल्यूम मार्केट प्रोफाइल एनालिसिस देखोगे तो यहाँ पर आपको देखकर ही पता चल रहा है कि जो रेड कलर की लाइन है that indicates a heavy position, heavy position हो रही है और यहाँ पे बायर्स और सेलर्स दोनों बहुत तेजी से एक्टिव हैं। सो अगर ये लेवल निकल जाता है या फिर आज का हाई that is thirty four hundred and six rupees का लेवल निकल जाएगा तो वहाँ पे बायस और पोजीशंस बना सकते हैं and market can try to go up almost forty to fifty points easily दे सकता है और भी उसके ऊपर जा सकता है। सो मेक श्योर आप Eicher Motors, Hero MotoCorp and Vedanta, इन तीनों को वॉच करके चलो। टाटा स्टील्स एंड ये अदर स्टील सेक्टर स्टॉक्स हैं, शुगर कंपनीज हैं, शुगर सेक्टर हो गया एंड स्टील सेक्टर हो गया, इन दोनों पे फोकस करके रखना, ये कल अच्छी मोमेंटम दिखा सकता है, ठीक है। So that's it for guys today. I hope आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो पसंद आई so make sure to like. And क्या हम अलग कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने एक चीज़ आप लोगों से चाहता हूँ, मल्टीपल uh, जिस तरीके से मैं वीडियोस बना रहा हूँ थ्री स्टॉक्स एंड कल मार्केट पे क्या, there are n number of YouTubers जो ये चीज़ क्रिएट करते हैं, तो हम उनसे क्या अलग करते हैं या फिर हमें उनका क्या चीज़ अडेप्ट करनी चाहिए जिससे हम और अच्छे से हम अपने व्यूअर्स को इंक्रीज कर सकते हैं और सस्टेन कर सकते हैं। So make sure to tell us on comment section. I know आप लोग अदर भी यूट्यूबर्स की वीडियोस देखते हैं एंड उनके भी थ्री स्टॉक्स कल की मार्केट एनालिसिस देखते हैं। सो, हम उनसे डिफरेंट क्या करते हैं और हम उनके साथ जो वो चीज़ करते हैं हम वो चीज़ को कैसे अपने उस पर यूज़ भी ला सकते हैं, ठीक है, जिससे हम और अच्छे से अपग्रेड कर पाएँ। Have a good day guys, मैं मिलता हूँ आप लोगों से कल। Bye bye.